Good morning students, आज हम कर रहे हैं exercise 7.2 class 10th से। फर्स्ट हमारे पास एक पॉइंट है, यहाँ पे आपके पास दो पॉइंट गिवन मिलेंगे, जैसे पॉइंट ए, ये पॉइंट बी। तो ये ए पॉइंट के जो कोऑर्डिनेट हैं वो है माइनस वन एंड सेवन, और बी पॉइंट के जो कोऑर्डिनेट हैं वो है फोर एंड माइनस थ्री। इनके बीच में कहीं ना कहीं एक पॉइंट है, लेट वो पॉइंट मान लिया मैंने पी, जिसकी कोऑर्डिनेट है एक्स एंड वाई। ये पी पॉइंट इस ए बी को टू रेशो थ्री में डिवाइड कर रहा है, तो यहाँ पे ये आपका रहेगा एक्स वन, इसको मानेंगे वाई वन, ये एक्स टू, ये वाई टू, ये आपका एम वन, ये आपका एम टू। इसे हम डिवाइड करते हैं तो इसको सेक्शन फार्मूला बोलते हैं। सेक्शन फार्मूला, सेक्शन फार्मूला यदि आपने एक्स कोऑर्डिनेट निकालना है तो एक्स के लिए M one X two plus M two X one upon में M one plus M two. यदि वाई कोऑर्डिनेट हमें निकालना है M one Y two plus M two Y one upon में एम वन प्लस में एम टू हम निकालेंगे। यानी ये पॉइंट आपके इस साइड मल्टीप्लाई होगा, ये पॉइंट आपका इस साइड मल्टीप्लाई होगा। तो सबसे पहले हम एक्स पॉइंट निकालते हैं। एक्स हमारे पास एम वन रहेगा two, M one X two, X two यहाँ पे four plus M two, M two रहा आपके पास three, M one minus one upon में M one plus M two, two plus में थ्री, यहाँ से टू फोर जा एट माइनस थ्री अपॉन फाइव, यानी फाइव अपॉन फाइव। एक्स जो पॉइंट है वो आपका वन। अब निकालेंगे Y coordinate, M one two, M one Y two minus three plus M two three Y one seven upon M one plus M two, two plus में three minus six plus twenty one upon five, ये आपके पास फिफ्टीन अपॉन में फाइव, यहाँ से थ्री, यानी एक्स और जो वाई की वैल्यू है, यानी जो पॉइंट आपने निकालना है वो आपका रहेगा वन एंड थ्री। ये फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन में ए और बी पॉइंट दिए गए हैं, इसको ट्राई सेक्शन में, ट्राई सेक्शन यानी तीन डिवाइड पार्ट में करना है। तो एक पॉइंट मान लेते हैं, यहाँ से कट करें एक बार ये, तो आपके पास तीन पार्ट में डिवाइड हो गया। ये पी पॉइंट, ये क्यू पॉइंट। यहाँ पे पी पॉइंट यदि हम निकालते हैं तो यहाँ पे रेशो रहेगा, इस साइड आपके पास वन पार्ट है, रेशो इस साइड आपके पास टू पार्ट। पी पॉइंट निकालने के लिए रेशो रहेगा वन टू, क्यू पॉइंट निकालेंगे तो रेशो रहेगा टू रेशो वन, क्योंकि इस साइड दो पार्ट है, इस साइड एक ही पार्ट है। तो सबसे पहले पी पॉइंट निकाल रहे हैं। पी में एक्स क्या होगा, एम वन, एम वन रहेगा one, M one X two plus M two X one upon में M one plus M two. यहाँ से आपके पास minus two plus eight upon में थ्री, ये आपके पास सिक्स अपॉन थ्री यानी टू। वाई पॉइंट निकालेंगे, वाई कोऑर्डिनेट के लिए M one Y two minus three plus M two Y one upon में M one plus M two. यहाँ से आपके पास minus three minus two upon में थ्री, यानी यहाँ से आपके पास आएगा माइनस फाइव बाई थ्री। तो जो पी पॉइंट है इसके जो कोऑर्डिनेट होंगे वो होंगे two and minus five by three. आप निकालेंगे क्यू पॉइंट के। क्यू पॉइंट में एक्स क्या रहेगा आपका M one two X two, M one X two आपका minus two plus M two X one आपका रहेगा four, M one plus M two, one plus two या two plus one, minus four plus four upon में थ्री, यानी आपके पास जीरो। वाई कोऑर्डिनेट के लिए यहाँ से आपके पास रहेगा one sorry M two Y one plus M one Y two upon में एम वन प्लस में एम टू, माइनस सिक्स और माइनस वन, ये माइनस सिक्स माइनस में वन अपॉन में थ्री, यानी माइनस सेवन बाई थ्री। क्या कोऑर्डिनेट जो रहेंगे वो आपके रहेंगे zero and minus seven by three. ये आपका सेकंड क्वेश्चन भी कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री। सबसे पहले हम यहाँ से एक्स और वाई के जो पॉइंट निकालेंगे, ये सेकंड रो में है तो एक्स का पॉइंट टू हो जाएगा, ये एट्थ रो में है तो एक्स का पॉइंट एट हो जाएगा, ये वन फोर्थ है, एक बार वन, ये वन फिफ्थ है, ये वन फोर्थ, तो hundred upon one by four, hundred upon one by five, ये एक्स और वाई के पॉइंट आपके बन जाएंगे। तो जैसे ए पॉइंट सेकंड रो में था तो two, B point eighth row में है तो एट। फिर हमारे पास ए जो पॉइंट दिया गया है वन फोर्थ है, टोटल डिस्टेंस हंड्रेड वन फोर्थ करेंगे अपॉन में फोर, टोटल डिस्टेंस हंड्रेड वन फिफ्थ करेंगे अपॉन में फाइव, यानी ये आपका ट्वेंटी हो जाएगा और ये ट्वेंटी फाइव। कोऑर्डिनेट आपके पास बन जाएंगे, ए जो का कोऑर्डिनेट होगा टू और ट्वेंटी फाइव, और बी पॉइंट की जो कोऑर्डिनेट होगा वो रहेगा एट और ट्वेंटी।
यहाँ से आपके पास ए और बी के दोनों पॉइंट आ जाएंगे। फिर इसमें पूछा गया है इनके बीच की जो एक तो डिस्टेंस पूछी गई है, तो ए बी की जो डिस्टेंस है आपने कल भी की थी लास्ट वीडियो में, distance formula x two minus x one, eight eight minus two का square plus twenty minus twenty five का square, eight minus two six, six का square thirty six, minus five minus five का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव। यहाँ से आपके पास छः पाँच ग्यारह तीन दो पाँच और एक छः रूट सिक्सटी वन आपके पास आ गया। नेक्स्ट यहाँ पे पूछे गए हैं इनका मिड पॉइंट क्या होगा, मिड पॉइंट होगा तो रेशो यहाँ पे रेशो वन रेशो वन लेंगे, या फिर मिड पॉइंट फार्मूला आपके पास है एक्स पॉइंट के लिए एक्स वन प्लस में एक्स टू अपॉन में टू, वाई के लिए वाई आपके लिए रहेगा y one plus y two upon में टू। सबसे पहले यहाँ पे हम एक्स पॉइंट निकालेंगे तो ये रहेगा टू प्लस में एट अपॉन में two, two plus eight ten upon two करेंगे फाइव। एक्स का पॉइंट आपका आज के है। आप निकालेंगे वाई, वाई के लिए ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी फाइव अपॉन में टू, ये रहेगा फोर्टी फाइव अपॉन टू यानी ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव। ये आपके पॉइंट भी आ गए आपके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके पास क्वेश्चन नंबर फोर, दो पॉइंट यहाँ पे दिए गए हैं, एक यहाँ पे बीच में कोई पॉइंट है, पी पॉइंट हमें मान लिया। हमें बताना है कि ये जो पी पॉइंट यहाँ पे दिया गया है ये ए बी को किस रेशो में डिवाइड करता है। तो लेट हमें रेशो मान लिया के रेशो वन, तो ये आपका हो जाएगा के रेशो वन। आप एक्स या वाई से निकाल सकते हैं। मैंने एक्स से स्टार्टिंग किया तो एक्स की वैल्यू रहेगी minus one is equal to M one, M one रहेगा K, x two six plus M two x one upon में एम वन प्लस में एम टू। यहाँ से minus one is equal to six K minus three upon में के प्लस वन, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास आ जाएगा minus K minus one is equal to six K minus three. K को एक साइड करेंगे, माइनस के यहाँ पे minus six K, minus three already plus में one, minus seven K is equal to minus two, minus से माइनस के की वैल्यू रहेगी टू बाई सेवन। तो ये रेशो आपका रहेगा two by seven ratio one. यहाँ पे हम दोनों को सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे, रेशो का आप एक कंप्लीट नंबर में आ जाएगा आपके पास, सेवन से यहाँ पे किया, सेवन से यहाँ पे, ये कैंसिल, तो रेशो आपका रहेगा टू रेशो सेवन।
ये क्वेश्चन भी आपका कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास ए और बी दो पॉइंट दिए गए हैं, पी पॉइंट है, पी पॉइंट में बोला गया है कि एक्स एक्सिस पे कोई पॉइंट है, तो एक्स एक्सिस पे यदि आपके पास कोई पॉइंट है तो वहां पे वाई आपका रहेगा जीरो, तो हमें रेशो निकालना है। तो same as it is let वो रेशो हमें मान लिया के रेशो वन, तो ये आपका के रेशो वन। अब यहां से हमारे पास x की वैल्यू गिवन नहीं है, यहां से आपके पास y की वैल्यू गिवन है, तो हम y से इसका पॉइंट निकालेंगे। तो y is equal to m one y two plus m two y one upon में एम वन प्लस में एम टू। यहाँ से एम वन आपका रहेगा के, वाई टू आपका रहेगा फाइव प्लस यहाँ से आपके पास एम टू रहेगा वन मल्टीप्लाई वाई वन रहेगा माइनस फाइव अपॉन में के प्लस वन, वैल्यू आएगी जीरो। ये टर्म इस साइड जाएगी, जीरो के साथ मल्टीप्लाई जीरो, तो आपके पास आएगा five k minus five is equal to zero. तो फाइव के की वैल्यू रहेगी फाइव और के की वैल्यू आ जाएगी वन, तो रेशो आपका जो रहेगा वो हो जाएगा वन रेशो वन, यानी ये मिड पॉइंट है। फिर यहाँ पे पूछा गया है कि आपने ये कोऑर्डिनेट भी निकालना है, तो x हमारा रहेगा m one y two, m one x two sorry minus four plus m two x one upon में m one plus m two, तो माइनस फोर प्लस में टू अपॉन में टू, ये आपके पास माइनस टू बाई टू, यानी आपके पास पॉइंट रहेगा m one x two plus m two x one, one multiply one, यहाँ से आपके पास रहेगा माइनस थ्री अपॉन में टू, तो कोऑर्डिनेट आपके पास आ जाएंगे, कोऑर्डिनेट आएंगे माइनस थ्री बाई टू और जीरो, रेशो आपका रहेगा one ratio one. Next question आपके पास क्वेश्चन नंबर सिक्स, एक पैरेललोग्राम गिवन है, चारों पॉइंट दिए गए हैं और एक्स और वाई की वैल्यू पूछी गई है। तो हम यहां से सेंटर पॉइंट जो है वो इसको निकालेंगे, एक बार एसी से एक बार बीडी से। यदि यहां से मैं एसी से आपके पास एक्स कोऑर्डिनेट निकालता हूं तो ये मिड पॉइंट होगा एसी से, ये आपके पास आ जाएगा एक्स प्लस वन अपॉन में टू। यदि मैं एसी से वाई कोऑर्डिनेट निकालता हूं तो यहां से आएगा टू प्लस में सिक्स अपॉन में टू, यानी एट बाई टू।
फोर। ये आपके पास ए सी जो पॉइंट है इससे कोऑर्डिनेट आ गए। अब यहाँ पे मैं निकाल रहा हूँ बी डी से। बी डी से यदि मैं आपका यही पॉइंट निकालता हूँ मिड पॉइंट, तो आपके पास रहेगा थ्री प्लस में फाइव, थ्री प्लस में फोर, सॉरी थ्री प्लस में फोर अपॉन में टू, यानी seven by two. Y coordinate निकालता हूं तो वाई प्लस में फाइव अपॉन में थ्री इज इक्वल टू, यहाँ पे कोई वैल्यू नहीं है। अब आप चेक करेंगे कि जो ओ पॉइंट है इसके कोऑर्डिनेट मान लिए सपोज करो पी क्यू, तो ये चेंज नहीं होंगे। पी पॉइंट ये है, पी पॉइंट ये है, यानी आपके पास x प्लस वन अपॉन में टू है वो इक्वल रहेगा सेवन बाई टू, क्योंकि ये पी की वैल्यू है ए सी से, ये पी की वैल्यू है बी डी से। तो यहां से आपके पास टू से टू कैंसिल हो जाएगा, एक्स की वैल्यू आ जाएगी सिक्स। नेक्स्ट आपके पास क्यू पॉइंट जो है कोऑर्डिनेट क्यू हम निकाल रहे हैं, यह आएगा y प्लस में फाइव अपॉन में यहाँ पे टू आएगा इज इक्वल टू फोर। तो ये टू इस साइड जाएगा मल्टीप्लाई में, तो फोर टू जा एट माइनस फाइव यानी थ्री। एक्स और वाई की आपके पास वैल्यू आ चुकी है सिक्स एंड थ्री, क्योंकि दोनों से हमें मिड पॉइंट निकाला है, सेंटर पॉइंट निकाला है। सेंटर पॉइंट के कोऑर्डिनेट आपके सेम रहेंगे, चाहे वो एसी हो चाहे वो बीडी डायगोनल। क्वेश्चन नंबर सेवन में यहाँ पे ए बी डायमीटर दिया गया है, ए के कोऑर्डिनेट हमें निकालने हैं, तो वो कोऑर्डिनेट मान लिए मैंने, लेट ए के जो कोऑर्डिनेट हैं वो है एक्स एंड वाई। ओ आपके पास सेंटर पॉइंट है, बी के कोऑर्डिनेट गिवन है, तो ए ओ जो है सेंटर पॉइंट होगा तो ये मिड पॉइंट होगा, तो आपके पास लिखेंगे x प्लस वन अपॉन में टू की वैल्यू रहेगी टू। इसी प्रकार से y प्लस वे फोर अपॉन में टू इसकी वैल्यू रहेगी माइनस थ्री। ये यहाँ से x प्लस वन जो रहेगा फोर के इक्वल, x रहेगा फोर माइनस वन यानी थ्री से। नेक्स्ट हमारे पास y प्लस फोर की जो वैल्यू है वो रहेगी माइनस सिक्स, y की वैल्यू रहेगी माइनस सिक्स माइनस फोर यानी माइनस टेन, ये y की वैल्यू। नेक्स्ट क्वेश्चन, A और B के आपके पास कोऑर्डिनेट गिवन है, P के कोऑर्डिनेट आपने निकालना है। ए पी ए बी का थ्री सेवंथ यानी ये आपका रहेगा थ्री पार्ट, ये कंप्लीट सेवन है तो ये पार्ट आपका रहेगा फोर। यहाँ पे रेशो ध्यान रखें, ये कंप्लीट ए बी गिवन है, ये सेवन यूनिट है, ये थ्री यूनिट, तो पी बी जो रहेगा वो आपका फोर यूनिट रहेगा। अब आप एक्स कोऑर्डिनेट निकालेंगे, एक्स के लिए M one X two plus M two X one upon में एम वन प्लस में एम टू, यहाँ पे सिक्स माइनस एट अपॉन में सेवन यानी minus two by seven. Next part देखते हैं y coordinate, three multiply minus four plus four multiply minus two upon three plus में four, minus twelve minus eight upon seven यानी माइनस ट्वेंटी अपॉन में सेवन। ये आपके पास कोऑर्डिनेट आज के हैं। ये क्वेश्चन भी आपका कंप्लीट हुआ। क्वेश्चन नंबर नाइन आपके पास ए और बी के कोऑर्डिनेट दिए गए हैं। अब की बार इसको फोर इक्वल पार्ट में डिवाइड करना है, तो फोर इक्वल पार्ट में डिवाइड करने के लिए वन टू थ्री, ये यहाँ पे मैंने चार इक्वल पार्ट बना दिए। इस पॉइंट का नाम रख दिया पी, इसके लिए क्यू, इसके लिए आर। तो यहाँ पे पी का जो रेशो रहेगा वो रहेगा one ratio three, one ratio three. Q के लिए रेशो रहेगा टू रेशो टू, क्यू के लिए रहेगा टू रेशो टू। आर के लिए रहेगा one two three, three ratio one. यहाँ पे ये कोऑर्डिनेट सबसे पहले हम पी पॉइंट निकाल रहे हैं। पी पॉइंट के कोऑर्डिनेट x की वैल्यू, x रहेगा one multiply two plus three multiply minus two upon में वन प्लस में थ्री। यहाँ से आपके पास टू माइनस सिक्स अपॉन में फोर यानी माइनस फोर बाई फोर, यहाँ से आपके पास रहेगा माइनस वन। फिर निकालेंगे y, y coordinate के लिए one multiply eight plus three multiply two upon में वन प्लस थ्री, यहाँ से आपके पास एट प्लस में सिक्स अपॉन में फोर, फोर्टीन अपॉन में टू से कैंसिल किया सेवन बाई टू, यहाँ से आपके पास रहेगा सेवन बाई टू। तो P जो कोऑर्डिनेट है इसके जो कोऑर्डिनेट आएंगे वो रहेंगे minus one and seven by two. अब हम निकालेंगे क्यू पॉइंट। यहाँ से टू रेशो टू यानी मिड पॉइंट है ये आपका, मिड पॉइंट के अकॉर्डिंग भी निकाल सकते हैं या फिर इससे भी। तो यहाँ पे एक्स कोऑर्डिनेट के लिए two multiply two plus two multiply minus two upon में टू प्लस में टू यानी फोर माइनस फोर अपॉन में two plus two four, four minus four zero. तो आपके पास ये पॉइंट भी आ गया वाई कोऑर्डिनेट। यहाँ पे two multiply eight plus two multiply two upon में टू प्लस में टू, यहाँ से आपके पास सिक्सटीन प्लस में फोर अपॉन में फोर, ट्वेंटी अपॉन में फोर, कैंसिल आउट किया फाइव, यानी वाई क्यू कोऑर्डिनेट हैं के कोऑर्डिनेट आएंगे जीरो एंड फाइव। अब हमारे पास पॉइंट आता है आर, आर के कोऑर्डिनेट निकालेंगे। X M one Y two three multiply two plus one multiply minus two upon में थ्री प्लस वन, थ्री टू जा सिक्स माइनस टू अपॉन में फोर, यानी फोर बाई फोर आपके पास आया वन। नेक्स्ट देखते हैं वाई कोऑर्डिनेट, यहाँ पे three multiply eight plus one multiply two upon में थ्री प्लस वन, यहाँ से किया ट्वेंटी फोर प्लस में टू अपॉन में फोर, ट्वेंटी सिक्स अपॉन में फोर, टू से कैंसिल थर्टीन बाई टू। तो आर जो कोऑर्डिनेट रहेंगे वो रहेंगे one and thirteen by two. ये आपके पास पी क्यू आर तीन पॉइंट हैं जो इसको फोर इक्वल पार्ट में डिवाइड करते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन आपके पास एक रोम्बस गिवन है जिसका नाम मैंने रख दिया ए बी सी डी, चारों पॉइंट आपके पास हैं। तो इसका हमें एरिया निकालना है। तो area of a rhombus, area of a rhombus, जो एरिया होता है रोम्बस का वो होता है आपके पास one by two multiply D one multiply D two. यहाँ पे हम पहले डी वन निकाल लेंगे। डी वन आपका मान लेते हैं ए सी, ए सी की डिस्टेंस क्या होगी, डिस्टेंस फार्मूला, यहाँ से थ्री माइनस माइनस वन तो माइनस माइनस प्लस वन का स्क्वायर प्लस जीरो माइनस फोर का square, three plus one four, four का स्क्वायर सिक्सटीन प्लस में सिक्सटीन, ये आ जाएगा आपके पास रूट थर्टी टू, यानी हम इसको लिख देंगे फोर रूट टू। सेकंड हम निकालेंगे बी डी, बी डी हमारे पास रहेगा same process, four minus minus हो जाएगा प्लस टू का square plus five minus minus plus one हो जाएगा इसका square, four plus two six, six का स्क्वायर थर्टी सिक्स प्लस में थर्टी सिक्स यानी सेवेंटी टू, इसको आप लिखेंगे six root two. Area of a rhombus, area of a rhombus जो होता है वो होता है one by two D one आपके पास four root two multiply D two आपके पास six root two, root two और रूट टू की जो मल्टीप्लाई होगी वो होगी टू, तो फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर स्क्वेयर यूनिट, क्योंकि एरिया हमारे पास स्क्वेयर में आता है। तो आपके पास आंसर आ जाएगा ट्वेंटी फोर स्क्वेयर यूनिट। इसी के साथ आपकी ये एक्सरसाइज कंप्लीट हुई। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट एक्सरसाइज। यदि आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें। Thank you.